Hello friend, welcome to my channel J D science classes में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको इस वीडियो में स्पीडी पब्लिकेशन जो बुक मंथली आती है करंट अफेयर्स की, उसमें हम आपको वार्षिकांक के प्रश्न कराएंगे, जिसमें आठ सौ प्लस प्रश्नों का कलेक्शन है एम सी क्यू। तो हम एक जनवरी से एक अक्टूबर तक इसमें प्रश्न को देखेंगे। देखिए इसमें आठ सौ आठ सौ प्लस प्रश्नों का एम सी क्यू संकलन है। तो इसमें हम पार्ट बाई आपको करेंगे। तो पार्ट हमारा ये भाई कैसा रहेगा, फर्स्ट पार्ट रहेगा, ठीक है। तो देखिए इसमें ये स्पीडी पब्लिकेशन बहुत ही अच्छी बुक होती है, हर एक एग्जाम के लिए दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो यहाँ पर हम एम सी क्यू क्वेश्चन करेंगे पार्ट फर्स्ट, ठीक है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इसको आप देख सकते हैं, यहाँ से आपको एग्जाम प्रश्न मिलेंगे एग्जाम में। तो आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बढ़िया चल रही होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। देखिए इसे हम पार्ट बाई करेंगे, ठीक है। आइए देखते हैं पहला प्रश्न है, करें कि हाल ही में हाल ही में इंडियंस ग्रैंड प्रिक्स दो हज़ार तेईस किसने जीता है? सही ऑप्शन हो जाएगा करें कि फ्रांसिस्को बागनिया या मार्को बेजेंची या जॉर्ज मार्टिन या इनमें से कोई नहीं। सही ऑप्शन हो जाएगा। तो इंडियंस ग्रैंड प्रिक्स दो हज़ार तेईस किसने जीता है? तो ऑप्शन नंबर यहाँ बी नंबर सही हो जाएगा, मार्को बेजेंची ने जीता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ राइट हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है। अगला प्रश्न है करें कि एशियन गेम्स में अर्धशतक लगाने वाली पहली महिला खिलाड़ी कौन बन गई है? यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो सही ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा सी नंबर, शेफाली वर्मा जो हैं एशियन गेम में अर्धशतक लगाने वाली पहली महिला खिलाड़ी बन गई। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है। अगला प्रश्न है करें कि भारत की पहली green hydrogen fuel cell bus को किस राज्य यू टी में लॉन्च किया गया है? सही ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा। तो कहाँ किया गया? तो ऑप्शन नंबर करें हिमाचल प्रदेश, दिल्ली, असम या जम्मू कश्मीर में। सही ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर दिल्ली में। आइए भाई अगला देखते हैं प्रश्न करें कि एशियन गेम दो हज़ार तेईस में भारत ने पहला स्वर्ण पदक किस खेल में जीता है? सही ऑप्शन हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा निशानेबाजी में। अगला प्रश्न है, बोरलाग फील्ड अवार्ड दो हज़ार तेईस के लिए किसे चुना गया है? तो सही ऑप्शन यहाँ हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा स्वाति नायक को जो है बोरलाग फील्ड अवार्ड दो हज़ार तेईस के लिए चुना गया। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न भी। अगला प्रश्न है करें अठारह सितंबर दो हज़ार तेईस को संचालित ऑपरेशन जग सॉरी ऑपरेशन ऑपरेशन सजग का संबंध किससे है? तो ऑपरेशन सजग का संबंध किससे है? सही ऑप्शन यहाँ हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा भारतीय तटरक्षक बल से। ऑप्शन नंबर ए यहाँ सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है।
करके किस राज्य में स्थित वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व भारत का चौवनवां टाइगर रिजर्व बन गया है? इंपॉर्टेंस प्रश्न है भी, सही ऑप्शन यहाँ आपका हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा मध्य प्रदेश। तो वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व जो है भारत का चौवनवां टाइगर रिजर्व बन गया है। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा मध्य प्रदेश में। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है, कहें क्रिकेट की तीनों format T twenty, one day और टेस्ट में नंबर वन टीम कौन बन गए, गए बन गया है? तो सही ऑप्शन यहाँ हो जाएगा। तो कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा भारत जो है टी ट्वेंटी, वनडे और टेस्ट मैच में नंबर वन टीम बन गई है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है। अगला है करें कि आदि गुरु शंकराचार्य की एक सौ आठ फीट की statue of statue of oneness का अनावरण किस राज्य में किया गया है? तो सही ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा मध्य प्रदेश में। तो आदि गुरु शंकराचार्य की एक सौ आठ फीट की स्टैचू ऑफ वननेस का अनावरण किस राज्य में किया गया है? मध्य प्रदेश में। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है। अगला प्रश्न है, नारी शक्ति वंदन अधिनियम के तहत लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत सीट आरक्षण दिया गया? सही ऑप्शन हो जाएगा। तो कौन सा? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा तैंतीस परसेंट। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है, कह कि ए, एरिका रॉबिन किस देश के लिए पहली मिस यूनिवर्स की कंटेस्ट चुनी गई हैं? तो राइट आंसर यहाँ हो जाएगा। तो किस देश की? तो यहाँ पे आपका एरिका रॉबिन, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा, ये पाकिस्तान की है। ठीक है, आइए देखते हैं अगला प्रश्न है, कहें किस राज्य की पायल छाबड़ा देश की पहली महिला पैरा कमांडो बनी है? तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हरियाणा। तो छाबड़ा पायल छाबड़ा जो है पैरा कमांडो बनी है, कहाँ की है? हरियाणा की है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है, कहें हाल ही में किस राज्य में स्कूल ऑफ एमिनेंस की शुरुआत की गई है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा पंजाब में। अगला प्रश्न है, भारत का पहला लाइट लाइट हाउस उत्सव कहाँ आयोजित किया गया है? तो इंपॉर्टेंस प्रश्न है, सही ऑप्शन यहाँ हो जाएगा। तो पहला लाइट हाउस उत्सव कहाँ आयोजन हुआ? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा गोवा में। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है, भारत की पहली सोलर सिटी कौन बन गई है? सही ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा जाएगी? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सांची। तो भारत की पहली सोलर सिटी कौन बन गई है? सांची। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला है, इंटरनेशनल एमी अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बननी है? तो इंटरनेशनल एमी अवार्ड इंपॉर्टेंस से भी सही ऑप्शन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा Ekta Kapoor. Option number C right हो जाएगा। अगला है, काजी फैज ईसा किस देश के उन उनतीसवीं मुख्य न्यायाधीश बनी हैं? तो काजी फैज ईसा सही ऑप्शन यहाँ हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा पाकिस्तान की।
अगला है, किस भारतीय एयरलाइंस ने प्रोजेक्ट अभिनंदन की शुरुआत की है? तो भाई बताइए प्रोजेक्ट अभिनंदन की शुरुआत किसने किया है? सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा एयर इंडिया। अगला है, किस देश ने आधिकारिक तौर पर रूस के वैगनर ग्रुप को आतंकवादी संगठन घोषित किया है? सही ऑप्शन हो जाएगा तो किसके भाई? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा ब्रिटेन के। अगला है, किस रोग से पीड़ित मरीजों के लिए प्रतिवर्ष बाईस सितंबर को दुनिया भर में विश्व गुलाब दिवस मनाया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा तो कौन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कैंसर के लिए। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है, इक्कीस सितंबर दो हज़ार तेईस को दुनिया भर में मनाए गए विश्व विश्व अल्जाइमर दिवस की थीम क्या रखी गई है? तो आपसे ऐसे भी पूछेगा कि विश्व अल्जाइमर दिवस कब मनाया जाता है, तो आप बताएंगे इक्कीस सितंबर को, और थीम आपसे पूछा गया तो इसकी थीम क्या है? राइट आंसर हो जाएगा C number, never too early never too late. तो ऑप्शन नंबर सी जो है राइट हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है, करें किस महिला क्रिकेटर को अगस्त दो हज़ार तेईस के लिए I C C player of the month सम्मान मिला है? सही ऑप्शन यहाँ हो जाएगा तो ऑप्शन नंबर कौन सा जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ बी सही हो जाएगा, अर्लीन केली जो आयरलैंड के हैं। आगे देखते हैं, किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में स्थित उधमपुर रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर शहीद captain captain Tushar Mahajan railway station रखा गया है? सही ऑप्शन यहाँ हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा जम्मू कश्मीर का। अगला है, किस राज्य में स्थित होयसला मंदिर यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भारत का बयालीसवां स्थान बना है? सही ऑप्शन यहाँ हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कर्नाटक। अगला है, भारत के पुराने संसद भवन का नाम बदलकर रखा गया है, तो सही ऑप्शन यहाँ हो जाएगा तो ऑप्शन नंबर यहाँ कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा संविधान सदन। अगला है, कहने किस भारतीय स्थल को हाल ही में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की सूची में शामिल किया गया है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा शांति निकेतन को। अगला है, सत्रह सितंबर दो हज़ार तेईस तेईस से केंद्र सरकार ने कारीगरों, शिल्पकारों और मजदूरों को ऋण देने के लिए किस योजना को शुरू किया गया है? तो सही ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर पी एम विश्वकर्मा योजना। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है, कहने कि पुरुष एशिया कप दो हज़ार तेईस खिताब किसने जीता है? तो इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सही ऑप्शन यहाँ हो जाएगा तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा भारत। करें पंद्रह सितंबर दो हज़ार तेईस को दुनिया भर में मनाए गए अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस की थीम क्या थी? सही ऑप्शन यहाँ हो जाएगा तो इसकी थीम क्या है भी? तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा B number empowering the next generation.
आइए देखते हैं अगला प्रश्न है, वनडे एशिया कप में सर्वाधिक विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज कौन हैं? तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा रविंद्र जडेजा। अगला प्रश्न है, यू एस ओपन दो हज़ार तेईस में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो सही ऑप्शन यहाँ हो जाएगा तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कोको गॉफ। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कितने वैज्ञानिकों को वर्ष दो हज़ार बाईस का शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया गया है? तो राइट आंसर यहाँ हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बारह वैज्ञानिकों को। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है, यू एस ओपन दो हज़ार तेईस में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए नंबर नोवाक जोकोविच। अगला प्रश्न है, कहने कि किस शहर को भारत का पहला भूमिगत भूमिगत बिजली ट्रांसफार्मर स्टेशन स्टेशन स्थापित किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बेंगलुरु में। कहने किस वर्ष दो हज़ार तेईस के doctor B G Patel memorial award से सम्मानित किया गया है? तो किसे वर्ष किसे वर्ष दो हज़ार तेईस के doctor B G Patel memorial award से सम्मानित किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सत्यजीत मजूमदार को। अगला है, करें किस सुंदरी ने मिस इंटरनेशनल इंडिया दो हज़ार तेईस का खिताब जीता है? तो किसने जीता है? राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर प्रवीणा अंजना हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। इंपॉर्टेंस प्रश्न है। आइए देखते हैं अगला है, किस फुटबॉल टीम ने डूरंड कप दो हज़ार तेईस का खिताब जीत लिया है? इंपॉर्टेंस प्रश्न है। सही ऑप्शन यहाँ हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा मोहन बगान एस जी ने। अगला है, दो सितंबर दो हज़ार तेईस को भारत का पहला अब तक का तेईसवां सौर मिशन सफलतापूर्वक लॉन्च हुआ है, जिसका नाम है? बताइए भी इंपॉर्टेंस इंपॉर्टेंस प्रश्न है आपका। सही ऑप्शन हो जाएगा आदित्य एल वन। अगला है, वर्ष दो हज़ार तेईस के रैमन मैग्सेसे अवार्ड से सम्मानित चार संयुक्त विजेताओं में कौन भारतीय व्यक्ति व्यक्ति शामिल है? तो आपको ये याद रखना इंपॉर्टेंस है। सही ऑप्शन हो जाएगा C number doctor Ravi Kannan R. कहें कि रेलवे बोर्ड की प्रथम महिला चेयरपर्सन कौन बनी है? इंपॉर्टेंस प्रश्न है भी। सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा जया वर्मा सिन्हा बनी है। पाकिस्तान में भारत की पहली महिला I F S अधिकारी कौन बनी है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा गीतिका श्रीवास्तव। अगला है, मिस अर्थ इंडिया दो हज़ार तेईस का खिताब किस सुंदरी ने जीता है? तो राइट आंसर यहां पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा प्रियन सेन। तो ऑप्शन नंबर सी यहां सही हो जाएगा।
किस देश ने दुनिया की पहली एथेनॉल से चलने वाली कार लॉन्च की है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सही ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा। तो किसने किया अभी? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, भारत ने। अगला है, करें वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? तो देखिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा नीरज चोपड़ा। जिस स्थान पर चंद्रयान तीन का मून लैंडर उतरा है वह स्थान अब क्या कहलाएगा? राइट आंसर हो जाएगा तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा शिव शक्ति कहलाएगा। ठीक है, क्या भाई? शिव शक्ति। अगला, चंद्रमा के जिस स्थान पर चंद्रयान टू ने अपने पदचिन्ह छोड़े वह पॉइंट अब क्या कहलाएगा? चलिए देखते हैं भाई, सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा तिरंगा पॉइंट कहलाएगा। अगला प्रश्न है, करें पीएम मोदी ने किस तारीख को प्रतिवर्ष देश भर में राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मना मनाने की घोषणा की है? देखिए पहली बार है तो ये आपका इंपॉर्टेंस हो जाता है, तो आप इसे याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा तेईस अगस्त को। तो हर अब जो है राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाने की घोषणा की गई है तेईस अगस्त को। ठीक है, अगला है उनसठवें उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे मिला है? राइट आंसर यहाँ हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा अल्लू अर्जुन को। अगला है, कहें कि राष्ट्रीय स्वच्छ वायु सर्वेक्षण दो हज़ार तेईस में दस लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में पहला स्थान किस शहर को मिला है? राइट आंसर हो जाएगा तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी नंबर हो जाएगा इंदौर को। ठीक है, कहें राष्ट्रीय स्वच्छ वायु सर्वेक्षण दो हज़ार तेईस ये हो गया। ठीक है, आगे चलते हैं, आइए देखते हैं अगला प्रश्न है, कहें कि ब्रिक्स समूह के नए सदस्य देशों के रूप में कितने देशों को चुना गया है? तो सही ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर छह देशों। अगला प्रश्न है, किस राज्य में भारत का पहला ए आई आधारित स्कूल खोला गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा केरल में। अगला प्रश्न है, विश्व रेसलिंग चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस में भारत की किस रेसलर ने कांस्य पदक जीता है? सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा अंतिम पंघाल। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी नंबर राइट हो जाएगा। पीएम किसान ए आई चैटबॉट को किसने लॉन्च किया गया है? तो किसान ई मित्र किसने लॉन्च किया गया है, किसने किया है? सही ऑप्शन हो जाएगा डी नंबर कैलाश चौधरी ने।
अगला प्रश्न है, भारतीय मूल की किस लेखिका ने उपन्यास वेस्टर्न लेन को बुकर पुरस्कार दो हज़ार तेईस के लिए शॉर्ट लिस्ट किया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा चेतना मारू। करें भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने किसे घरेलू अंतर्राष्ट्रीय सीजन के लिए ऑफिशियल पार्टनर चुना है? तो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा एस बी आई लाइव को। करें अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो सही ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर इक्कीस सितंबर को जो है अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार को कितनी कैटेगरी में दिए जाने की घोषणा हुई है? तो सही ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा कितने भी, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा चार कैटेगरी में। अगला है, भारत सरकार हाल ही में किस देश के नागरिकों के लिए वीजा सर्विस को सस्पेंड कर दिया है? राइट आंसर यहाँ हो जाएगा। देखिए अभी हमें भारत और कनाडा कनाडा के बीच जो है तनाव चल रहा है, तो यहाँ पे आपका यहाँ डी नंबर ऑप्शन हो जाएगा कनाडा के। अगला है, कहें कि I S S F विश्व कप में महिलाओं की दस मीटर एयर राइफल स्पर्धा में किस खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता है? तो किसने जीता? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा एलावेनिल वला वलारीवान ने जीता है। अगला है, स्किल्स ऑन व्हील्स पहल किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है? सही ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी नंबर हो जाएगा कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय द्वारा जो है स्किल्स ऑन व्हील पहल की शुरुआत की है। अगला है, भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता पर पीपुल्स जी ट्वेंटी नामक ई पुस्तक का अनावरण किसने किया है? राइट आंसर हो जाएगा तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे राइट हो जाएगा डी नंबर अपूर्व चंद्रा ने। करें Yashobhoomi India International Convention and Expo Centre का उद्घाटन किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर दिल्ली में। अगला है भी करें कि नमो ग्यारह सूत्री कार्यक्रम की शुरुआत किस राज्य में की गई है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर महाराष्ट्र ने। अगला प्रश्न है, मुख्यमंत्री लाडली बहना आवास योजना की शुरुआत किस राज्य में की गई है? राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा तो कहाँ पर भी, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा मध्य प्रदेश में। तो मुख्यमंत्री लाडली बहना आवास योजना मध्य प्रदेश ने शुरू किया है। कह एशिया कप में सर्वाधिक विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज कौन बने हैं? राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर रविंद्र जडेजा। अगला है, पांचवी राष्ट्रीय व्हील चेयर रग्बी चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस का खिताब किसने जीता है? यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर महाराष्ट्र ने। तो पांचवी राष्ट्रीय व्हील चेयर रग्बी चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस का खिताब महाराष्ट्र ने जीता है। अगला है, इंडोनेशिया मास्टर्स दो हज़ार तेईस में पुरुष एकल खिताब किस खिलाड़ी ने जीता है? राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर किरण जॉर्ज ने।
अगला है, करीब वर्ष दो हज़ार बाईस के शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार के लिए कितने वैज्ञानिकों को चुना गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बारह। अगला प्रश्न है, करें कि नई दिल्ली जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान किस संघ को जी ट्वेंटी का अस्थायी सदस्य के रूप में शामिल किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा अफ्रीकन यूनियन को। आइए देखते हैं भाई, अगर वीडियो पसंद आ रही है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले। देखिए स्पीडी करंट अफेयर्स जो है वार्षिकांक के हम क्वेश्चन कर रहे हैं, हमारा फर्स्ट पार्ट होगा, जो अगला पार्ट रहेगा इसके आगे रहेगा कंटिन्यू। तो यहाँ पर हम इसमें दो सौ प्लस प्रश्नों को करेंगे, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान भारत ने वर्ष दो हज़ार चौबीस में होने वाली जी ट्वेंटी की अध्यक्षता किस देश को सौंपी गई है? देखिए इंपॉर्टेंस है, सही ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा। तो किसको दिया गया भाई? ये ब्राजील करेगा। तो अगला जो जी ट्वेंटी समिट समिट की अध्यक्षता ब्राजील को सौंप दी गई है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सौंपा। अगला है, किस राज्य में मोबाइल ऐप सरपंच सरपंच संवाद का अनावरण किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा, किसने किया अभी? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, असम सरकार ने जो है मोबाइल ऐप सरपंच संवाद लॉन्च किया है। आइए देखते हैं अगला है, हाल ही में किस भारतीय राज्य ने सेवा क्षेत्र के लिए नई नीति को मंजूरी दी है? तो किसने दिया अभी? राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर उत्तराखंड। अगला है, कौन सी विमान निर्माता कंपनी भारतीय वायुसेना को सी दो सौ पंचानवे परिवहन विमानों की डिलीवरी शुरू कर दी है? राइट आंसर हो जाएगा आपके यहाँ बी नंबर एयर बस। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है, G twenty sustainable से फाइनेंस वर्किंग ग्रुप की बैठक कहाँ आयोजित की गई है? तो यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर वाराणसी में। अगला है, वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे तेज एक सौ पचास विकेट लेने वाले भारतीय स्पिनर कौन बने हैं? तो सही ऑप्शन हो जाएगा भाई ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी नंबर हो जाएगा कुलदीप यादव। अगला है, वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में किस खिलाड़ी ने सबसे तेज तेरह हजार रन पूरे किए हैं? तो किसने किया है? सही ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर विराट कोहली। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है, N T N T P C green energy limited ने ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट के लिए किसके साथ समझौता किया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा नायरा एनर्जी द्वारा। अगला है, नई दिल्ली में one week one lab programme को किसने लॉन्च किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा डॉक्टर जितेंद्र सिंह। अगला है, इंडोनेशिया मास्टर्स दो हज़ार तेईस में पुरुष एकल खिताब किस खिलाड़ी ने जीता है? सही ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा, किसने जीता है? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा किरण जॉर्ज। अगला है, सैफ अंडर सोलह चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस का खिताब किस टीम ने जीता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर भारत ने। अगला है, वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस में किसने कांस्य पदक जीता है? यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा C number S H H S Prannoy ने जीता है।
अगला प्रश्न है, एशियाई तटरक्षक एजेंसियों के प्रमुखों की बैठक कहाँ आयोजित हुई? तो राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर इस्तांबुल में। तो एशियाई तटरक्षक एजेंसियों के प्रमुखों की बैठक कहाँ हुई भाई? ये हुई इस्तांबुल। तो ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। अगला है, कह रहे स्ट्रीट चाइल्ड क्रिकेट विश्व कप का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर चेन्नई में। कह रहे एक्सरसाइज ब्राइट स्टार तेईस की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर मिस्र कर रहा है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है, करें कि बीसवें आसियान भारत शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा जगार जकार्ता में। तो ऑप्शन नंबर बीसवें आसियान भारत शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ भाई? जकार्ता, इंडोनेशिया। तो इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन दो हज़ार तेईस की थीम क्या है? राइट आंसर हो जाएगा, तो सही ऑप्शन यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा one earth one family one future. तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला है, भारत की पहली सोलर सिटी कौन सी है? तो यहाँ आपको बताना है भारत की पहली सोलर सिटी कौन है। सही ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर सांची। अगला है, उन्नीसवें एशियाई खेलों के लिए भारतीय दल के ऑफिशियल स्पॉन्सर के रूप में किसे नामित किया गया है? यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर अमूल को। करें भारत की अध्यक्षता में आयोजित जी ट्वेंटी समिट में कितने देशों को, को गेस्ट कंट्री के रूप में आमंत्रित किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर नौ। भारत के पहले यू पी आई ए टी एम को किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर बजाज फाइनेंस द्वारा। तो भारत के पहले यू पी आई ए टी एम को किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बजाज फाइनेंस। अगला है, शिक्षक दिवस के अवसर पर कितने शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया? राइट आंसर हो जाएगा, तो कितने शिक्षकों को भाई? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा पचहत्तर। अगला है, भारत के पहले ए आई संचालित एंटी ड्रोन सिस्टम का नाम क्या है? राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर इंद्रजाल। तो ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। अगला है, चंद्रयान थ्री के काउंट डाउन को आवाज़ देने वाली साइंटिस्ट कौन थी जिनका हाल ही में निधन हो गया? तो कौन थी? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा एन वलारमथी थी। अगला प्रश्न है, पुरुष hockey five years Asia cup का खिताब किस टीम ने जीता है? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ए नंबर हो जाएगा भारत ने। अगला है, कहें कि ज्यूरिख डायमंड लीग चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस में नीरज चोपड़ा ने कौन सा मेडल जीता है? राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर रजत।
करें किस राज्य ने महिलाओं के लिए गृह लक्ष्मी योजना शुरू की है? तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा कर्नाटक ने। करें युद्धपोत महेंद्रगिरी को किस शिप शिप बिलियर्ड्स लिमिटेड ने तैयार किया है? तो किसने किया अभी? तो सही ऑप्शन हो जाएगा C number Mazagon Dock Ship Builders. करें किस देश में joint military exercise Bright Star तेईस का आयोजन किया जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर मिस्र में। अगला है, वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा नीरज चोपड़ा। काजीरंगा नेशनल पार्क की पहली महिला फील्ड डायरेक्टर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा B number doctor Sonali Ghosh को। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही हो जाएगा, काजीरंगा नेशनल पार्क की पहली महिला field director doctor Sonali Ghosh को नियुक्त किया गया है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में खबरों में रहा पी एम उषा अभियान का संबंध किससे है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा शिक्षा मंत्रालय से। हाल ही में किस राज्य सरकार ने सफाई कर्मचारियों को आयुष्मान भारत योजना में शामिल किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर हिमाचल प्रदेश में। तो सफाई कर्मचारियों को आयुष्मान भारत योजना में शामिल किया है हिमाचल प्रदेश। अगला है, अरे हाल ही में कहाँ अवस्थित Indira Gandhi memorial tulip garden को वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड में शामिल किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर श्रीनगर। अगला है, हाल ही में चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक उतरने वाला पहला देश कौन बन गया है? कौन बन गया अभी? सही ऑप्शन हो जाएगा डी नंबर भारत। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है, भारत में निर्वाचन आयोग ने किसे नेशनल आइकन के रूप में चुना है? तो किसे चुना गया अभी? सही ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर सचिन तेंदुलकर को जो है भारत निर्वाचन आयोग ने नेशनल आइकन के रूप में चुना है। अगला प्रश्न है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के नए अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा A number justice Prakash Srivastava को। अगला प्रश्न है, इसरो ने चंद्रयान तीन मिशन के साथ भेजे गए रोवर को क्या कहा, क्या नाम दिया है? सही ऑप्शन यहाँ हो जाएगा डी नंबर प्रज्ञान। अगला है, करें कि इंडियन कोस्ट गार्ड ने समुद्री सहयोग बढ़ाने के लिए किस देश के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर फिलीपींस। अगला है, थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? यहाँ सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा रेथा थाबी थाबी सिंह को जो है थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, कहने खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदलकर क्या रखा गया है? सही ऑप्शन हो जाएगा किस क्या नाम रख दिया गया अभी? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा अस्मिता महिला लीग। तो खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदलकर अस्मिता महिला लीग कर दिया गया है। अगला है, करें कि ब्रिक्स समूह का पंद्रहवां शिखर सम्मेलन किस देश की अध्यक्षता में आयोजन किया जा रहा है? राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर दक्षिण अफ्रीका के। अगला है, करें कि मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना का शुभारंभ किस राज्य में किया है? यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा ए नंबर मध्य प्रदेश में। अगला है, कहें कि शतरंज विश्व कप के फाइनल में पहुंचने वाले दूसरे भारतीय कौन बने हैं? राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा तो option number A C number हो जाएगा आर प्रागनंदन बने हैं, तो ऑप्शन नंबर सी नंबर यहाँ राइट हो जाएगा। अगला है, ट्वेंटी बीसवीं आसियान भारत आर्थिक मंत्रियों की बैठक का आयोजन कहाँ किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर इंडोनेशिया में। अगला है, एशियाई जूनियर स्क्वैश चैंपियनशिप के अंडर सेवनटीन कैटेगरी में किस भारतीय ने गोल्ड मेडल जीता है? यहाँ राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर अनाहत सिंह। तो अनाहत सिंह जो है एशियाई जूनियर स्क्वैश चैंपियनशिप के अंडर सत्रह में कैटेगरी में जीता है, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। आइए देखते हैं, करें हाल ही में किसे महाराष्ट्र सरकार द्वारा स्थापित पहला उद्योग रत्न पुरस्कार दिया गया है? राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा, तो किन्हें दिया गया? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा रतन रतन टाटा को जो है उद्योग रत्न पुरस्कार दिया गया है। अगला है, करें कि मुफ्त आई वी एफ ट्रीटमेंट देने वाला भारत का पहला राज्य बना है। यहाँ राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर गोवा। अगला है, शत्रुजीत सिंह कपूर किस राज्य के नए पुलिस महानिदेशक बने हैं? तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हरियाणा के। तो हरियाणा के जो हैं बने हुए, तो ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। करें कि किस देश ने फीफा महिला विश्व कप दो हज़ार तेईस का खिताब जीता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। तो किसने जीता? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा स्पेन। तो फीफा महिला विश्व कप दो हज़ार तेईस का खिताब स्पेन ने जीता है, तो राइट आंसर डी हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है, करें कमल के फूल के नई किस्म रमो एक सौ आठ को किस रिसर्च इंस्टीट्यूट ने विकसित किया किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा A number national botany botanical research institute Lucknow द्वारा। अगला है, करें किस भारतीय मूल के नेता ने सिंगापुर के राष्ट्रपति चुनाव के लिए क्वालिफाई किया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा थर्मन से सन मुगर सन मुगर मुग रत्नम है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। कहीं भारत ने खगोल विज्ञान और खगोल भौतिकी के सोलहवें अंतर्राष्ट्रीय ओलंपियाड में कौन सी रैंक हासिल किया है? राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर दूसरा। अगला प्रश्न है, करें कि पंद्रह अगस्त दो हज़ार तेईस को भारत में कौन सा स्वतंत्रता दिवस मनाया गया? राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर सतहत्तरवां।
अगला है, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज लॉन्च किया गया है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर तेलंगाना। करें हाल ही में किस हॉकी टीम ने men's Asian champion champions trophy दो हज़ार तेईस का खिताब जीता है? यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर भारत ने। करें भारतीय रिजर्व बैंक ने बैंकों में जमा अनक्लेम्ड डिपॉजिट का पता लगाने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? राइट आंसर हो जाएगा कौन सा भाई? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा उद्गम पोर्टल। अगला है, हाल ही में किस भारतीय धाविका को डोपिंग के चलते चार साल के लिए बैन किया गया है? यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर दुती चंद को। Eco friendly debit card launch करने वाला भारत का पहला बैंक कौन बना है? सही ऑप्शन हो जाएगा A number Airtel payment bank. अगला है, आठ अगस्त दो हज़ार तेईस को पूरे भारत में भारत छोड़ो आंदोलन की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई? तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा, तो ये ऑप्शन नंबर यहाँ पे सही हो जाएगा कौन सा भाई? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इक्यासवीं। अगला है, किस खेल से संबंधित भारतीय खिलाड़ी मनोज तिवारी ने खेल संन्यास लेने का ऐलान किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर क्रिकेट में। अगला है, भारत के पहले three D printed post office building का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर बेंगलुरु में। अगला है, करें you, you under twenty विश्व चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले चौथे भारतीय कौन बने हैं? यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर मोहित कुमार। अगला है, करें कितने भारतीय युवाओं को international young eco hero award दो हज़ार तेईस के लिए नामित किया गया है? तो यहाँ पर सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा पाँच। अगला है, भारतीय राष्ट्रीय महासागर सूचना सेवा केंद्र ने नाविकों के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो कौन सा ऐप लॉन्च किया है? सही ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा बी नंबर समुद्र। अगला है, भारत ने इंडिया स्टैक साझा करने के लिए किस देश के साथ समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर किए हैं? यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर त्रिनिदाद और टोबैगो। अगला प्रश्न है, हाल ही में केंद्रीय कैबिनेट ने कितने करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ डिजिटल से इंडिया प्रोजेक्ट के विस्तार को मंजूरी दी है? तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर चौदह हजार नौ सौ तीन करोड़। आइए देखते हैं अगला है, भारत की जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के तहत युवा ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा भी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा वाराणसी में। अगला है, ग्राफीन अरोरा प्रोग्राम किस मंत्रालय के सहयोग से लॉन्च किया गया है? तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इलेक्ट्रॉनिक्स एंड I T मंत्रालय द्वारा। अगला है, करें किस राज्य में ए हेल्प कार्यक्रम की शुरुआत हुई है? तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर कौन सा जाएगी? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा गुजरात।
अगला प्रश्न है, भारत के किस संस्थान के वैज्ञानिकों ने एक नए तारे की खोज की है? तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा भारतीय तारा भौतिकी संस्थान ने। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ सही हो जाएगा। करें जी ट्वेंटी फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर नई दिल्ली में। अगला है, कहें कि नेहरू मेमोरियल संग्रहालय और पुस्तकालय का नाम बदलकर क्या रखा गया है? यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर पी एम संग्रहालय और पुस्तकालय। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ राइट हो जाएगा। अगला है, राष्ट्रपति ने सतहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर कितने वीरता पुरस्कार को स्वीकृति दी है? तो यहाँ सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा छिहत्तर। कहें सूर्य सूर्य के अध्ययन के लिए इसरो द्वारा भेजे गए भेजे जाने वाले भारतीय मिशन का नाम क्या है? तो यहाँ सही ऑप्शन हो जाएगा तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आदित्य एल वन। एशियाई हॉकी चैंपियनशिप ट्रॉफी दो हज़ार तेईस का टाइटल किस देश ने जीता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर भारत ने। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है, किस खिलाड़ी ने टी ट्वेंटी में बीस या उससे कम उम्र में भारत के लिए सर्वाधिक छक्के लगाने का रिकॉर्ड बनाया है? यहाँ राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा तिलक वर्मा। अगला है, पाकिस्तान के कार्यवाहक प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? तो सही ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर अनवरा रूल हक काकर को। अगला है, केंद्र सरकार द्वारा बुनियादी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है? तो यहाँ सही ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर you लाश। अगला है, करें कि वर्ष दो हज़ार तेईस में लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार किसे दिया गया है? किन्हें दिया गया भाई? सही ऑप्शन यहाँ हो जाएगा बी नंबर नरेंद्र मोदी को। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है, करें कि हाल ही में कौन भारतीय मूल की महिला अमेरिकी वित्त एजेंसी की उप मुख्य कार्यकारी अधिकारी बनी है? तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर निशा बिस्वाल। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। देखिए इसमें आपको हमने एक सौ पचास क्वेश्चन कराए, तो इसको हम पार्ट वाइज करेंगे, ठीक है। तो आज हमारा ये पहला पार्ट था जिसमें हम कुल आठ सौ प्लस प्रश्नों का सीरीज करेंगे, तो जिसमें हम स्पीडी के करंट अफेयर से वार्षिकांक के प्रश्न कर रहे हैं, ठीक है। तो आशा करता हूँ ये आपको पसंद आया है। पसंद आया तो लाइक एंड शेयर करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक है। तो अगले वीडियो के साथ उपस्थित होते हैं, इसका सेकंड पार्ट लेकर आएंगे, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।